दोस्तो इस क्लिप्स चैनल को हमने बनाया है आपको सिखाने के लिए नॉलेज शेयर करने के लिए सब्सक्राइब करो बेल आइकॉन दबाओ और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करो बेसिकली जो मैं समझाओ बेसिली कम्प्यूटर होते हर कम्प्यूटर का एक आई-पी अड्रेस होता है और आई-पी अड्रेस से कनेक्टेड कुछ सेंट्रलाइज बॉडी होती है और इन सारे चीजों को जिन वायर से जोडा जाता है collectively that entire system is called internet पर इंटरनेट का एक हिस्सा पुब्लिक इंटरनेट होता है और एक हिस्सा डाक इंटरनेट होती है डाक वेब होती है अगर कोई इमेल करते हो किसी को या आप किसी को WhatsApp मेसेज करते हो क्या आप ये एक्सपेट करते हो कि किसी दिन Google सर्च में आपके WhatsApp के चैट आएंगे कभी नहीं ना क्योंकि आपके WhatsApp चैट तो प्राइवेट है आपके और एक किसी इंसान के बीच में है आपकी emails तो private है आप इतने सारे emails Gmail के साथ करते हो आप कभी ये तो expect नहीं करते हो कि Google search या कोई कभी Google search करे तो आपकी या किसी के conversation वहाँ पर आ जाए ये सारी चीजे जो non-indexable है रनवीर although वो clear internet के principles के साथ काम करते है बट उसे भी आप dark web कह सकते हो so इस कारण में शुरू ये कर रहा था बताने का कि हर चीज डाक वेब में dark नहीं होती जो search engine से query किया जा सके उसे कहते है clear web जो search engine से query नहीं किया जा सके उसे आप कह सकते हो dark web तो ये dark web का crime angle, pawn angle, drugs angle कहा आता है क्योंकि अकसर mainstream में लोग इनी जीजों के बारे में सुनते है when it comes to dark web बिलकुल so Ranveer मैंने जैसे आपको बताया dark web का मतलब ये है कि आप track नहीं हो सकते हो जब आप track नहीं हो सकते हो आप उसे multiple reasons से use करते हो for example अगर मुझे कोई चीज पढ़ना है for example मुझे कोई बुक्स पढ़नी है जो बैंड है एक पर्टिकलर कंट्री में the best way to do that is a dark web in fact dark web में ऐसे बहुत सारी amazing forums है जहां पे खाली बैंड बुक्स मिलती है मुझे कोई communication करना है which is very sensitive to national security it doesn't make sense to do that through gmail.com जैसे कि कैसे conversation कोई भी conversation अगर मुझे किसी terrorist के बारे में पता चल गया है और मुझे वो किसी को बताना है in a very very confidential way जहां पे मुझे अपनी identity नहीं disclose करनी if that is the case dark web will be a great way and again dark web तो एक 40,000 level concept की में बात कर रहा हूं उसके अंदर अलग-अलग services होती है जो आप use करते हो और उस services के basis पे आप, you know, अपने आपको अनॉनिमाइज कर पाते हो but the तरीका जो पॉपिलर तरीका and by the way, there are multiple ways to go to the dark web also the most popular तरीका is using this thing called the tor browser tor browser यूज करना कोई इलीगल नहीं है क्योंकि आप उसे यूज करके अपनी identity प्रोटेक कर रहे हो तो उसे कहीं भी nobody can tell you why do you have a tor browser on your laptop I will come and arrest you that is not how this works but on the other side अगर क्योंकि tor browser जब आप use करते हो it's basically multiple nodes that you hop between in an anonymized way till the time you reach the final node and क्योंकि यहाँ पे आपकी identity mask हो जाती है याने कि एक normal clear web पे जब भी आप A से B से C से D जाते हो वहाँ पे आपका source IP एक तो आपका original IP होता है और दूसरी चीज आप same identity बिना किसी hidden context से आप हर hop के बाद जाते हो बट यहाँ पे जब आप tor browser यूज करते हो आपकी identity हर layer पे एक और level of masking हो जाती है तो इस कारण in fact काफी सारी myths भी होती है जैसे क्योंकि यहाँ पे masking of आपकी identity इतनी जादा हो जाती है dark web में आप यह देखोगे बहुत heavy files मतलब आप अपना podcast dark web में नहीं डाल सकते हो क्यों? क्योंकि वहाँ पे latency इतनी बढ़ जाती है क्योंकि इतने सारे layers of masking और फिर unmasking unmasking भी करना पड़ेगा न क्योंकि आप जब कोई server पे जा रहे हैं कोई data लेने के लिए आपको वहाँ से वापस भी तो आना पड़ेगा और क्योंकि वहाँ पे latency इतनी बढ़ जाती है जिस time पे आप जाकर वापस आओग यहाँ पे इतने सारे masks होते हैं उस कारण आज अगर कोई यह कहता है कि मैं live streaming करता हूँ in fact आपने crimes की बात की एक popular crime जो dark web में लोग बात करते हैं generally उसे कहते red room red room क्या होता है रनवीर जो concept है basically कि वो एक live streaming हो रही होगी dark web में जहाँ पे आप किसी को torture कर रहे हो या किसी का murder कर रहे हो और आप उसे live stream करोगे to a lot of people and लोग उसे देखने के लिए आपको bitcoin से payment करेंगे पहली चीज यह conceptually impossible है क्योंकि live stream करना dark web में क्योंकि वहाँ पे latency इतनी जादा होती है it will be very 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 difficult but what is possible suppose कोई चीज होती भी है you know red rooms बोलके वहाँ पे आपको कोई या तो skype या zoom या teams का एक invite भेज़ते है वो communication जहां तक plain text communication है वो आप आराम से कर सकते हो maybe I spent thousands of hours on the dark web और उसके बाद भी लोग कुछ लोग बोलते हैं कि अच्छा मैं वो करूंगा ये करूंगा but जादा तर या तो वो फेक होती है rooms क्योंकि all they care about is जैसे आपको पैसे मिल जाएंगे and you know they'll run away क्योंकि आप ट्रैक नहीं कर सकते हो कि आपका KYC क्या था not only at the dark web as your identity but also when you pay through bitcoin there are ways to sort that out also there's something called escrow accounts and there can be smart contracts through ethereum but that's a different story I'm just keeping things very very simple here that in most cases that either they are very fraudulent and it's like a very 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 small minority of what you would be able to see these things as a red room while it makes for great oh my god this is what is happening in the dark web but that's not the case but on the other side what is very popular as you said right unfortunately very popular would be child pornography it will be you know it would be talking about things which are not popular in nature right in fact ये काफी पॉपिलर चीज़ है कि करीब करीब early you know early 2000 I think it was 14 or 15 the US government which by the way is one of the biggest not only supporters of the dark web and it funds the dark web but it also is very very heavily involved in fact जादातर फोरूम्स जो डाक्वे में होती है not only US government की three letter agencies उसे चलाती है without you knowing about it but globally बहुत सारी intelligence agencies जान बूच के ऐसे फोरूम्स चलाती है जहां पे वो सुन सके की conversations क्या हो रही है और based on that there was a time where the US government shut down majority of the embassies of the US of the United States in the Middle East because they found from the dark web की इस बारे में बहुत सारा चर्चा हो रहा था की कैसे हम उन embassies को bomb कर सकते हैं आप बहाए्यों आप आए पीडिस, के र YAईंचे क Kaag और वे उन मैं झाली ख सकते हैं मैं झाली खीडメिंदो आप एlar अ ऊатली मैं आप मैं! झाल झाल